TV9 Bharatvarsh पर यूपी की पॉलिटिक्स पर लखनऊ में सबसे बड़ा Satta sammelan हुआ तो उसके मंच पर Samajwadi party के अध्यक्ष अखिलेश यादव भी पहुँचे। उन्होंने लखीमपुर खीरी की घटना से लेकर नए चुनावी समीकरण तक हर मुद्दे पर खुलकर बात की।
उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री, Samajwadi party के अध्यक्ष, बहुत स्वागत है सर। कल शाम से ही जो खबरें आनी शुरू हुई उसके बाद मुझे मालूम है कि आप भी बहुत तनाव में रात भर रहे होंगे। आज दिन में भी बहुत घटनाक्रम हुए हैं, आपको भी डिटेन किया गया, रोका गया कुछ देर के लिए, लेकिन शाम होते होते अभी जो जानकारी आ रही है कि समझौता हो गया है और बयान भी आ रहे हैं कि राजनीतिक पर्यटन के लिए इस्तेमाल करना चाहते थे बहुत से राजनीतिक दल इस घटना को भी, जो बहुत ही दुखद घटना है।
लखीमपुर में जो हुआ है ये पूरे देश और दुनिया में कहीं नहीं हुआ होगा। ये घटना निंदनीय है और भारतीय जनता पार्टी को इस घटना के लिए किसानों से माफी मांगनी चाहिए। किसान इस देश का अन्नदाता है, किसान हमें कपड़े देता है, किसान हमें भोजन देता है और हमारे देश की अर्थव्यवस्था को वो कहीं ना कहीं बचाता है और अर्थव्यवस्था को मजबूत करता है। उस किसान के प्रति सहानुभूति नहीं, उस किसान का सम्मान नहीं और तरह-तरह से उसको अपमानित किया गया है। अंग्रेजों की सरकार ने भी किसानों के साथ ये जुल्म नहीं किए होंगे जो जुल्म भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुए हैं। कोई कल्पना कर सकता है कि गाड़ी से कुचल दिए जाएँ किसान? और अगर राजनीतिक दल उनके परिवारों से मिलने जाना चाहें तो सरकार उन्हें रोकती है। ये दिल्ली और उत्तर प्रदेश की सरकार के बाद गृह राज्य मंत्री के परिवार के, उनके भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जो अन्याय और उत्पीड़न और जिस तरीके से हत्या की है, इसके लिए भारतीय जनता पार्टी को किसानों से माफी मांगनी चाहिए। और तीने का, तीनों काले कानून जो किसान जिसका विरोध कर रहे हैं, एक साल हो गया लगभग, उसका विरोध करते करते उन किसानों के काले कानून वापस लेने चाहिए।
ओम प्रकाश राजभर जी, उन्होंने भी कहा कि अखिलेश यादव जी जो हैं उनके साथ जाने में बहुत संभावनाएँ और हम सबको सोचना चाहिए उस ओर जाने के बारे में, तो उन्होंने भी बहुत संकेत दिए। तो बहुत लोग संकेत दे रहे हैं आपके साथ आने के लिए ये, और आप कह रहे हैं कि मैं बस छोटे-छोटे दलों के साथ ही जाऊंगा, मैं नहीं इनके साथ जाऊंगा, तो क्या दूरी बनानी है या अभी सोचना है, अभी आगे और संभावनाएं हैं?
Samajwadi party की कोशिश होगी कि प्रदेश के छोटे दल क्षेत्रीय दलों को साथ लाने का काम करेगी।
लेकिन ये ये क्यों हो रहा है अखिलेश जी कि आप लोग जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उसमें आप प्रिएम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं कि कैसा होगा, क्योंकि राजनीति में तो प्रिएम्पशन बहुत महत्वपूर्ण होता है। आप जैसे कांग्रेस के साथ जाने वाला मसला हो या फिर बीएसपी के साथ जाने वाला मसला हो, हर बार कैच छूट जा रहा है।
भारतीय जनता पार्टी बहुत होशियार पार्टी है, उसको किसी की स्ट्रेटजी की जानकारी नहीं होनी चाहिए।
ओम प्रकाश राजभर का जिक्र हुआ और छोटी-छोटी पार्टियों का जिक्र लगातार हो रहा है। ओम प्रकाश राजभर थोड़ी देर पहले मेरे साथ ही थे और वो एक ब्रेकिंग न्यूज देकर गए। उन्होंने ये कहा कि बीजेपी को यूपी में अगर कोई रोक सकता है तो वो हैं अखिलेश यादव। तो मैंने उनसे पूछा कि तो आप उनका हाथ मजबूत करेंगे, तो उन्होंने कहा मैं भी मजबूत करूंगा और मेरे साथ असदुद्दीन ओवैसी जो हैं वो भी मजबूत करेंगे। तो आप दोनों को साथ लेने के लिए तैयार हैं ना?
मैंने आपसे कहा कि कोई भी स्ट्रेटजी का खुलासा नहीं करेगी Samajwadi party.
आपने, अ, अखिलेश जी 400 सीटों का रिकॉर्ड जो है वो तय कर दिया है, बहुत बड़ा टारगेट है। और ये भी कहा है कि छोटी-छोटी पार्टियों को हम साथ लेंगे। एक छोटी पार्टी है प्रगतिशील Samajwadi party. बिना चाचा भतीजे के सवाल जवाब हुए बिना ये सेशन तो पूरा नहीं हो सकता। अब चाचा जी जो हैं वो इंतजार में हैं। उन्होंने कहा है कि अखिलेश यादव का मैं 11 अक्टूबर तक इंतजार करूंगा और 12 तारीख को सड़क पर मोर्चा लेकर निकल जाऊंगा। इंतजार अभी तक जारी है, कब पूरा होगा?
नहीं, अगर वो बारह को निकलेंगे तो वो बोलेंगे तो बीजेपी के खिलाफ।
अब मैं एक बात और समझना चाहता हूं, बीच में अब्बा जान के आसपास भी चीजें बहुत घूमी और लोगों ने यह भी कह दिया कि देखिए पिताजी ने तो कभी इस बात से ऐतराज नहीं किया, अगर मुल्ला मुलायम उनको कहा गया, अब्बा जान मुद्दे पर अखिलेश इतने क्यों भड़क गए?
मैंने तो कभी जवाब भी नहीं दिया इस बात का। और जैसा मैंने पहले कहा, क्योंकि हमारे मुख्यमंत्री जी विकास को दुश्मन मानते हैं। वो लैपटॉप क्यों नहीं बांट रहे हैं? वो जानते हैं क्योंकि वो चलाना नहीं जानते, इसलिए वो लैपटॉप बांट नहीं रहे। और आज तक उत्तर प्रदेश की जनता ने बिजली के बनते हुए प्लांट का उनके मुंह से नाम नहीं सुना है। आज भी मैं कह रहा हूं, साढ़े चार साल के बाद भी three into six sixty super critical thermal plant वो अपने मुंह से नहीं कह सकते, इसलिए वो आसान आसान सा शब्द ढूंढ लेते हैं कहीं से।
अखिलेश जी, कोरोना काल में हम बाकी प्रदेशों की तुलना में अगर उत्तर प्रदेश को देखें और यहाँ की जो व्यवस्था है, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं, वो उतनी अच्छी नहीं है केरला या महाराष्ट्र, उसकी तुलना में उत्तर प्रदेश में बेहतर काम आपको नहीं लगता है हुआ, और उसके लिए Yogi Adityanath जी की थोड़ी सराहना होनी चाहिए कि उन्होंने अच्छा काम किया।
कोरोना के समय सबने तस्वीर देखी है। यही लखनऊ है जहां पर कितने बड़े पैमाने पर लाशें जल रही थीं, और जब किसी ने तस्वीर दिखा दी तो इसी सरकार ने उसको ढांकने का काम किया।
मुझे याद है जिस समय गंगा में लाशें बह रही थी, क्या बनारस, क्या आपका गाजीपुर और क्या उन्नाव, क्या इलाहाबाद, दुनिया ने वो तस्वीरें देखी कि किस तरीके से लाशें बह गई गंगा में। और जब भारतीय जनता पार्टी से पूछा गया उनके नेता से किसी से कि आखिरकार ये लाशें कहाँ से आ रही हैं, तो सोचिए भारतीय जनता पार्टी कह रही है सब लाशें बिहार से बह करके यूपी में आ रही हैं। इससे बड़ा झूठ क्या और हो सकता है? लोगों को सिलेंडर ले जाते हुए भागते दौड़ते देखा, किसी को बेड नहीं मिली, दवाई नहीं मिली। इससे ज्यादा खराब इंतजाम कोई नहीं हो सकता जो कोरोना के समय सरकार ने किया। सरकार ने किसी गरीब को मदद नहीं की। जिस तरीके से लॉकडाउन में मजदूरों का अनाज छोड़ा था, उसी तरीके से गरीबों को कोरोना के समय पे अनाज छोड़ दिया। सरकार का पता ही नहीं लगा सरकार कहाँ चली गई।
अच्छा अखिलेश जी, कोई ये खास स्ट्रेटजी है क्या कि आप बीजेपी पर तो अटैक करते हैं, बाकी विरोधी दलों पर भी अटैक करते हैं, लेकिन मायावती जी के ऊपर कोई सीधा अटैक, उनकी पॉलिसीज के खिलाफ कोई सीधा अटैक हम देखते ही नहीं।
वो अब लड़ाई में नहीं है, इसलिए उनसे क्या बोलना उनके बारे में।
तो बुआ के साथ दोबारा गठबंधन पॉसिबल नहीं है।
अब कोई गठबंधन नहीं होगा।
वो कह रही हैं कि आप उनकी पार्टी के निष्कासित नेताओं को शामिल करा के अपना जनाधार बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं।
जो पार्टी में नेता आना चाहेंगे हम उनको लेंगे, क्योंकि जो नेता आ रहे हैं उन पे जनाधार है, उन पे वोट बैंक है, और किस कारण निकाले गए उस कारण में मैं नहीं जाना चाहता हूं।
उत्तर प्रदेश का हाल, पाँच साल कितने कमाल।
यूपी किस पर राजी, क्या अखिलेश पलटेंगे बाजी?
किसान का चेहरा क्या सिर्फ चुनावी मोहरा?
ब्राह्मण शंख बजाएगा, किसको कुर्सी दिलाएगा?
ओवैसी का प्लान किसकी तरफ मुसलमान?
साल 2022 के चुनाव का सबसे बड़ा मंच देखिए TV9 Bharatvarsh SattaSammelan उत्तर प्रदेश, 4 अक्टूबर सुबह 8 बजे से लगातार सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।